जैसे यरा मित्रों, मैं नरेल सिंग फौजी प्रदेश महा सची उसाइनिक प्रपोष्ट जनसप्ता दल्मुतांतरिक उत्तर प्रदेश मेरे सम्मानित मित्रों जिस प्रकार सिछ्छा, संसकार, संस्कृति हैं हमारे जीवन में जीने का, रास्ता बताती है, मदद करती है, मदद करने के साथ हमें समाज में, अपने बड़ों का, बुजुर्बों का, किस तरह सम्मान करना है, उसके लिए हमें प्रेडिद करती है मित्रों दो दिन से मैं देख रहा हूँ, मैं अपने आपको सम्हाल नहीं पाया सोसल मीडिया में दो दिन से, हमारे बद्री नरेस, बड़े महराज, कुमर उदे पताब सिंग जी वो तस्वीर जिसमें हमारे राश्टिय अंदे च्यक्मर गुराज पताब सिंग और फुराज अभिया जी के दोनों सुपुत्र, कुमर बृज राज पताब सिंग जी, कुमर सिरॉज पताब सिंग जी अपने बावा को दोनों हाथों से एक सहारा दे के उनकी मदद कर रहे मित्रों जिससे मैं प्रभावित हूँ प्रभावित होने निके साथ साथ हम सब को उदाराण लेना चाहिए सीख लेना चाहिए कि जिस तरह से उन बच्चों को उस परिवार में संसकार दिये गए है उस संसकार का उदाराण लेकर अगर सौ में पॉइंट एक परसेंट भी हम लोगों ने बड़े माहराज के दौरा दी गए ऐसी सिच्छा को ऐसे संसकार को ऐसी सेवा समर्पण की भावना को अगर हम लोग जीरो एक परसेंट भी अपने जीवन में उतार लेते हैं उसका पालन कर लेते हैं तो सायथ हमारा मानो जीवन धन्य हो जाएका मित्रों बहुत बड़ी चीज है कि आज जिस तरह उन बच्चों को हमने देखा उन छोटे यूगराजों को हमने देखा कि अपने बाबा को अपने दादा को सहरा दे रखे हैं दिल में एक अनभूत होती है हम सब को उधारन लेना चाहिए और मित्रों मैं बड़े गर्वस के साथ कहता हूँ बड़े फक्र के साथ कहता हूँ मैं जिस पारटी के साथ जन 17 लोग तांतरी के साथ और जन 17 लोग तांतरी के राज़्टियत देच्चे हो और हमारे नेतर तो करता कुमर रगुराज पताम सिंगूर्फ राजा भईया जी के साथ हम लोग जुड़े हैं उनके साथ काम करने का सोभाग मिल ला है उनके पार्टी के साथ काम करने का यहां उसर मिल ला है यह हमारे लिए बड़े सोभाग की बात है हम सब लोगों के लिए सोभाग की बात है क्योंकि मित्रों इस तरह के संस्कारी इस तरह के संस्कारों का पालन करने वाले बिड़रे ही लोग बिड़रे ही राज्टियत जच्च है जो कि सेवा भाव से अपनी चंता के लिए समर्पित रहते हैं शदे उसोसित पीडित प्रभावित लोगों की मदद करने के लिए हमेशा खड़े रहते हैं शादर पढाम करते हैं ऐसे हाँ डोत्यों को ऐसे प्रेणा दाई राता अस्मरणी संसकारी कुमर रगर्वाज कताब सिंगर फुराजा भीयाजी जैसे रहाँ शादर पढाम